पाकस्तान आर्मी चीफ राहिल शरीफ 29 नवंबर को रिटायर हो रहे हैं राहिल के रिटायर में जैसे जैसे करीब आ रही है वैसे वैसे पाकस्तान आर्मी का नया चीफ कौन होगा इसको लेकर चर्चा तेज होने लगी है पाकस्तान आर्मी के चार टॉप जेनरलों में राहिल शरीफ का उत्तराधिकारी कौन होगा इसको लेकर काउंड़ाउन शुरू हो गया है और टॉप चार जेनरलों में से अगला सिनाध्यक्ष चुनने के लिए गेन नवाज शरीफ के पाले में है प्राज़ितिक खेमों में हो रही चर्चा के अनुसार मुलतान कोर की कमांडर लेफटिनेंट जेनरल इश्वाक नदीम एहमद अगले सिनाध्यक्ष हो सकते हैं इश्वाक नदीम को काउंटर टेरिरिजम में महारत हासल है सूत्रों की माने तो जेनरल राहल शरीफ के उत्तराधिकारी के बारे में प्रधान मंत्री नवाज शरीफ पहले ही मन बना चुके हैं लेकिन उन्होंने फैसले को सारवजनिक्ट महीं किया है रेपोर्ट के मताबिक लेफटिनेंट जेनरल जुबैर महमूत की नियुकती स्टाफ कमिटी के संयुक्त प्रमुकों के अध्यक्षपत पर होने की संभावना है जेनरल इश्वाक के अलावा पाक सेना के स्टाप पोस्ट की रेस में शामिल अन्य लोगों में बहावल पर कॉर कमांडर लेफटिनेंट जेनरल जावेद इकबाल रमादी और महा निरिख्षप ट्रेनिंग और इवालुएशन लेफटिनेंट जेनरल कमर बाजवा भी शाम को पूरा करना नय सेना ध्रक्ष की जिम्यदारी होगी इस संदर्ब में नवाज शरीफ की पसंद बहतुपून होगी क्योंकि नय सेना ध्रक्ष को सेना की आतंकवाद रोधी जिम्यदारी से सीमस रक्षा की उसके पारंपरी भूमिका में बदलाव की निग्रानी करनी होगी प्रक्रियाश शुरू होती है इसके बाद फैसले की घोशना से पूरु प्रधान बंतरी निवर्तमान सेना धर्ष के साथ अनाप्चारिक मश्वराग करेंगे